नमस्कार स्वागत है और एक नए ब्लॉग में अब हम जा रहे हैं एक खास जगा पे क्या है वहाँ की कहानी चलिए देखते हैं इस ब्लॉग में दोस्तों आप हम जा रहे हैं निमाय आस्रम और बोद्धभुमी देखने के लिए बोद्धभुमी की कहानी यह है कि 1971 के वार के समय यहां के जो राजाकार जीने कहते है वो पकिस्तानी सिनाओं के साथ मिलकर यहां के जो इनोसेंट लोग थे अनगिनित इनोसेंट लोगों को म नाड़े थे और उन्हें उसी जगाह पर दफना दिये गया है इस गाउं में अगर आपके पास मोटोर सेकल है तो वह आप सवारी कर सकते बनना ये तिन पहिया वाला जो रिक्षा है उसी में ही आपको सफर करना पड़ेगा और जिसमें आप हम सफर कर रहे हैं और ये खुबसूरत नजारा है यहां के गाउं का पतली सी सरक जबकि ये पकी सरक है और तोनों तरफ बड़े बड़े पेड़ साथ में ये खान की खेती ये खेजूर के पेर कफी सारे है और अब ये एक देखती ने भी खेजूर का जो रस निकालते हैं जूस निकालते हैं शायद वो निकाल कर लेकर जा रहे थे अब हम आकर उस आश्रम में पहुंच चुके हैं आते ही समने देवी दुर्गामा का मूर्ती ये है स्री निमाई चंद्रदास जी 1971 के बीर मुख्य योध्या भक्त निमाई सेवाश्रम पंगलाद शरकार की तरफ से इसको बना कर दिया गया है और यही है वक्त निमाई सेवाश्रम निमाई दा है उनके बड़े भाई है नोशकर आपना नाम की आपना नाम की आपना मोलो सुसांत कुमटदास अच्छा तो आपना रदादा उनी आमार मजबन आमेल बोलो तू आपने आपने अंगन में ही यह समाधी स्थान बना कर रखे है दोस्तों मुझे भी यहां कर बहुत खुशी हुई कि बंगला दिश में आकर किसी मुक्ति युद्धा के उनके पित्री निवास पे मैं इस बक्त हूँ तो मुझे इस बात का बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैं इस स्थाल पर पहुंच सका हूँ आ सका हूँ उनसे अगर मुलाकत हो जाता तो मुझे और भी अच्छा लगता त वह भी उन्हें कई तरह से सहायता करते कई तरह के जैसे बताए कि पांखा बगएर यह सब लगवा देना यह करते हैं क्योंकि मुक्ति युद्धा है पूरे देश बर में उनका सम्मान हमेशा रहेगा यह मैं आपको खास चीज दिखाता हूँ मिट्टी को देखिए पॉली मिट्टी है जो फार्टाइल मिट्टी जो फ्लार्ड के साथ आता है वो ही मिट्टी है जो नदी की किनार होता है बहुत ज़्यादा स्टिकी है दोस्तों ये है एक्चुली बीश्खाली नदी और ये नदी का एक्चुली डेथ हो चुका है और आप सिकूर कर इतना सा ये खाल जैसे बन कर रह गया और इसी बीश्खाली नदी की किनारी ये वो है बद्धो भूमी ये है दोस्तों वो बद्धो भूमी जहां पर 71 में अंगिनित लोगों को मार कर इसी जगा पर दफना दिये थे लोकल लोगों से बात करके मुझे पता चला कि दो दो बेक्टियों के हाथ एक साथ बांध दिये गये थे ये सब बजार में गया थे तो जो बजार में कमन गाओं के लोग रहते है वो उस जगा पे उने पकड़ा गया है और उनके दो दो हाथ को बांध कर एक लाइन से उसे बिठा दिया गया और फिर उनपर गुली बरसाई गई और फिर उन्हें लाकर इस जगा पर दफना दिये गए है और इसी जगा का नाम तब से बहुत धुभूमी रखा गया है यहां कुछ उनके बारे में लिखा हुआ था शायद पढ़ना मुश्किल होगा क्योंकि मिट चुके है अच्छा लगता था कि इस चीज को और अच्छी तरह से मेंटेन करते है इस ने शाकर कर दी बादारे गण अकम माने मैंने शेहाट गिराव करिया शेकाने र्याता कर राशान ती भाहने राव भूला गुली करिया हात पाव बांदे गुली करिया इस चिरित शोईद मिनार इस बाई ताले जोनार आग पड़त दूशे इस अर खाले भीले भाशे गेसे तुजनार हात इन बांदे खाले पाड़े निया तक उन तरह गुली करे सब रत्ता करे आरव ताल परे ती शू लास एखने पाईता लिज़ने मोतोर एग गठे गणो कबड़ दिया शे अर बाकी देर के बाकी देर भाशे गासे के उन माने डे लो खाले जौल तो दोस्तों आप जरा सोचिये की इनोसेंट लोग बजार में गये है अपने रोज मरना के काम के लिए और उन्हें उस तरह से हाथ पैर बान कर उस पर गोलिया बरसाई गई और फिर उनके डेट बोडी को लाकर यहां पे दफना दिये गए जिनके अपने ज जरा सोचिये सब बात आज भी दिल दहल जाता ही सब कहानी सुनकर हमें 71 की कफी सारे कहानियां पढ़े तो है लेकिन इतना डीटेल में इस तरह का घटना शायद पता नहीं था तो यह सारे जानकारी यहां आकर ही मुझे मिल रहा है तो चलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आपको वो हाट जो बजार है वो दिखाओ एक बार इन सहीदों को नमन करते हुए हम यहां से बिदा लेते हैं ददापना के अनेक अनेक धुन्नवाद नमस्कार तो दोस्तों आप हम जा रहें उस हाट बजार में जहां पर यह गोला गुली किया गया था दोस्तों आप हम उस बजार में आकर पहुंचे है जहां पर निहत्ते लोगों के उपर गोलिया बरसाए गई थी यह है वो हर्ड बजार यह सब मकान तब नहीं था जिस जगा पर सारे बेपारी क्राई भी क्राई करने के लिए आये थे और जिन पर गोलिया बरसाए गई थी 1971 में मैं आपको दिखाता हूँ यहां चार खाल आकर एक जगा मिले हुए है यहां आप देख सकते हैं यह दो खाल एक इस तरफ से आया और इसी खाल के किनारे सभी लोगों को उनके हाथ बांध कर जैसे मैंने पहले भी बताया दो बेक्ती के हाथ एक साथ बांध कर उसको खाल के कि इन से बिढ़ा दिया गया था और फिर उन सब जो इनोसेंट लोग थे उनकी उपर गोलिया बर्साई गई थी। ये देखिए दो खाल ये चार खाल मिले है और फिर उनके डेट बोडिस को इसी खाल में फेक दिया गया था और कुछ लोगों को मैंने अभी जो आपको दिखा कर लाया उहां ले जाकर उन्हें दफना दिया गया था उन में से 31 सहीदों के नाम यहां पर लिस्ट किया गया है जो 1971 में अपने प्रानों की आहोती देकर अपने देश को आजात कराने के लिए लड़े थे वो निहत्ते थे और उन पर गोलिया बरसाए गई थी एक चीज लिखावा है कि आरो नाम ना जाना उनेक इसे काफी सारे लोग थे जिनके नाम पता नहीं चला और उनके नाम यहां पर लिस्ट में नहीं आया लेकिन यह सिप 31 है उससे कई गुना जादा लोगों को यहां पर मार दिया गया था और यह 1998 में इस स्मृती स्थम्ब को बनाया गया था उन सभी शहिदों को याद करते हुए यहां कुछ स्थानिय लोग है मैं उनसे भी बाते करना चाहूँगा दादा की बोलें आपने चिलें आपने चिलें तो दोस्तों देखिए मुझे एक ऐसा बेक्ती मिल गया कि उस दिन यह जो हत्ताकांड हुआ था इस बज़ूर बेक्ती मुझे मिल गया चलिए उनसे बाते करता हूं और जानता हूं कि एक्च्छली उस दिन हुआ क्या था बहुं अपने अपना नाम बहुंगा देलार होसन शेख जी हमारे साथ है अब बले एक रिखन दोखर गुली हाए एई जय गया एक रिखन दोरेडिया है साब अब नाइन दिलो अब लाह इन दिया गुली कल होते पारे आपनार मत ठेया हूं तो जारा आच्छली कुन दिख दिया आच्छलो मनें अच्य आपनार है इस तरफ से लोग आये थे और रदाकर क्याम छिलो ऑफनिय दिख एच्छलो ओजागार ते क्या आई थे बादर आडदर लोग ने जोगा जोए और जागधान नाम क बढ़ आङका नमें अच्का लो जानडाला को क को है. अच्छान ऐघए इंतंडा विहा आगक जया है. लोका आखे सऺड़ोगगिको यह जानlier भी जाते हैता है. तब सब्सक्रा end ऐडूव यह लीलाहन बाग्टिक. आप बत फन्ह दिवस्द बाँ है. यह ते बःब जगह ओंदाग का माई पिला हो यह उते पूली जीग्णता हना तो खमेलेखक एला आ। अधर पर पहलो घ्या रचिला बश्योद σब्सारा पका थूली। सब्सक्राक टो चला गणिये करें जिलने तेक गुली। अल्लजाहा कर गणान अगया झाली कि अगया, को प्रूमारेश लेटी गण है तरूमारेश जिर जो जे जार परड़ा है क्वार्था जो जो जिए झाली से लिए लेट्र भाध पुछ फृट्रे जाह जगा है यह बड़े से लेजाए पूरीजू को जो है उतील, बाफराली रुष्तु मनला, इद्धिस्मनला, तार पर मोधिबर मनला तो अधर पर यार साश्ती होय नि? वोड़े फेला चैरे मुठीमे और विती है। मुग्चिवें कि उप्रीशी से राँ है। तो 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 लेठे वहिए हैं आज है। आज एक आज हैं, आजल कोम हैं प्रहाजी जए लाज़े। वोड़ जिसुमे है। तो दोस्तो सारे कहानिया आपने इस थानिया लोगों से अपने सुने हैं मैं और क्या बता हूं इसके बारी में तो इसी स्मृति स्थम के पास से ही आप से मैं बीदा लेता हूं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो में कफी सारे जानकरी मिला होगा अगर ये वीडियो पसं कर ले अपना ख्याल रखिएगा बहुत बहुत धन्यवाद